अगर आप अपने WordPress website में एक slider ऐड करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में आज हम देखेंगे कि smart slider 3 WordPress plugin को यूज करके कैसे हम अपने WordPress website में एक बहुत ही अट्रैक्टिव slider ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों, Smart Slider 3 जो plugin है, इस plugin में हमें बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं एंड बहुत सारे लोग Smart Slider 3 को यूज करते हैं अपने WordPress website में slider को क्रिएट करने के लिए। इस वीडियो में मैं आपको पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा। Smart Slider 3 में जितने भी ऑप्शंस हमें मिलती है उन सारे ऑप्शंस को मैं एक्सप्लेन करके आपको बताऊंगा कि कौन से ऑप्शन से आप किस तरह के कस्टमाइजेशन अपने स्लाइड में कर सकते हैं। सो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं arup, स्वागत करता हूं आपका ArupTalk Blogs के आज के इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। उससे पहले अगर आप इस चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव कंटेंट आपको हमेशा मिलती रहे। तो सबसे पहले हम अपनी WordPress के डैशबोर्ड में लॉगिन करेंगे एंड लॉगिन करने के बाद अब हमें Smart Slider 3 को इंस्टॉल करना है। सो उसके लिए हम जाएंगे plugin वाले सेक्शन में एंड यहाँ पर हम ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे। अब हमें यहाँ पर एक सर्च बॉक्स मिलेगी। सो इस सर्च बॉक्स में हम टाइप करेंगे Smart Slider 3 और plugin को सर्च करेंगे। So this is the plugin. इस plugin को हमें इंस्टॉल करना है। सो यहाँ से सिंपली हम इंस्टॉल now पे क्लिक करेंगे। plugin इंस्टॉल होने के बाद अब इस plugin को हमें एक्टिवेट करनी होगी। सो उसके लिए जस्ट हम एक्टिवेट बटन पे क्लिक करेंगे। plugin एक्टिवेट हो जाने के बाद Smart Slider 3 का ऑप्शन हमें मिलेगी लेफ्ट साइड मेनू में। सो यहाँ से हम Smart Slider पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही हमारे सामने Smart Slider का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। हमें थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है एंड यहाँ पर हमें गो टू डैशबोर्ड पे क्लिक करना है। अब हमें यहाँ पर एक न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करनी है। सो उसके लिए हम न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही हमारे सामने दो ऑप्शंस आएगी। एक है create a new project and second one is start with a template. So simply हमें यहाँ पर क्रिएट अ न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है। अब हमें प्रोजेक्ट टाइप में slider को सिलेक्ट करनी है। नीचे आना है, यहाँ पर slider टाइप में हमें सिंपल slider को सिलेक्ट करना है क्योंकि कैरोजल और शोकेस जो है ये हमें इस plugin के प्रो वर्जन में मिलेगी। सो यहाँ से हम सिंपल slider को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद नीचे आएंगे, नीचे हमें यहाँ पर सेटिंग में मिलेगी प्रोजेक्ट का नेम। सो प्रोजेक्ट का नेम आप यहाँ पर कुछ भी दे सकते हैं। अभी डिफॉल्ट में यहाँ पर माई प्रोजेक्ट है, सो हम माई प्रोजेक्ट ही रहने देते हैं, इसे अभी चेंज नहीं करते हैं। बट आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर प्रोजेक्ट के नेम को कस्टमाइज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर विड्थ है 1200 पिक्सल एंड हाइट है 600 पिक्सल, इसे हम एज it is default में जो है वही रहने देते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पर हमें एक ऑप्शन मिलती है लेआउट। लेआउट ड्रॉप डाउन से यहाँ पर by default full width select है, हम यहाँ से बॉक्स करेंगे। फुल विड्थ और बॉक्स में क्या डिफरेंस है वो जब मैं आगे आपको slider ऐड करके दिखाऊंगा तब मैं आपको ये चीजें अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगा कि फुल विड्थ और बॉक्स में क्या डिफरेंस है। अभी फिलहाल हम इसे यहाँ से बॉक्स सेलेक्ट करेंगे एंड उसके बाद नीचे हमें क्रिएट का बटन मिलेगा, इस क्रिएट के बटन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमारा slider तो क्रिएट हो गया, बट अभी तक हमने slider में कोई भी स्लाइड को ऐड नहीं किया है। सो स्लाइड्स को ऐड करने के लिए हमें यहाँ पर एक ऑप्शन मिलती है ऐड स्लाइड, इस पे हम क्लिक करेंगे। जैसे इस पे हम क्लिक करेंगे तो ऊपर में हमें एक इमेज का ऑप्शन मिलेगा, इस इमेज ऑप्शन में हम क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही हमारे सामने मीडिया लाइब्रेरी ओपन हो जाएगी एंड यहाँ से हम अपने इमेजेस को सिलेक्ट कर सकते हैं।
अगर आपने इमेजेस अपलोड नहीं किया है तो आपको यहाँ से अपलोड फाइल में जाना है एंड यहाँ से आप अपने इमेजेस को अपलोड करेंगे। ऑलरेडी मैंने यहाँ पर इमेजेस को अपलोड किया हुआ है, इसीलिए मैं डायरेक्टली यहाँ से सिर्फ इमेजेस को सिलेक्ट कर लूंगा जितने भी इमेजेस मैं अपने स्लाइड में ऐड करना चाहता हूँ। उसके बाद जैसे ही हमने यहाँ पर इमेजेस को सिलेक्ट कर लिया, नीचे हमें एक सिलेक्ट का बटन मिलेगा, इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जितने भी इमेजेस हमने सेलेक्ट किया था वो सारा इमेजेस हमारा slider में ऐड हो जाएगी। अभी आप यहाँ से देख सकते हैं जितने भी इमेजेस हमने सेलेक्ट किया था वो सारा इमेजेस हमारा slider में ऐड हो गया है। अब जैसे ही slider में सारे इमेजेस ऐड हो गई है, अब हमें नीचे आना है। नीचे आने के बाद देखिए यहाँ पर माई प्रोजेक्ट जो हमने अपने प्रोजेक्ट का नेम दिया था उसमें हमें यहाँ पर अपने slider से रिलेटेड कुछ सेटिंग्स मिल रही है। अब हम slider से रिलेटेड सारे सेटिंग्स को एक एक करके देखेंगे। उसके पहले हम अपने slider को अपनी वेबसाइट में डिस्प्ले करा देते हैं, सो that जो भी सेटिंग्स हम यहाँ पर करेंगे उन सारे सेटिंग्स का इफेक्ट आपको डायरेक्टली slider में दिखे एंड आपको चीजें अच्छे से क्लियर हो जाए। सो, अब इस slider को अपनी वेबसाइट में डिस्प्ले कराने के लिए यहाँ पर हमें दो ऑप्शंस मिलती है, एक है शॉर्ट कोड और दूसरा है पीएचपी कोड। पीएचपी कोड को यूज करने के लिए हम थीम फाइल एडिटर में जाएंगे एंड अपने पीएचपी कोड को यूज करेंगे। पीएचपी कोड को कैसे यूज करना है ये मैं बाद में आपको बताऊंगा। अभी हम यहाँ से क्या करेंगे, शॉर्ट कोड का यूज करेंगे। सो उसके लिए हम यहाँ से सिंपली इस शॉर्ट कोड को कॉपी करेंगे एंड कॉपी करने के बाद जिस भी पेज में हम slider को ऐड करना चाहते हैं यानी डिस्प्ले कराना चाहते हैं उस पेज में हम चले जाएंगे। सो यहाँ से हम एक नया पेज क्रिएट करेंगे। सो उसके लिए हम पेजेस में जाएंगे एंड ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे। अब हम यहाँ से पेज का एक टाइटल दे देते हैं। सो पेज का टाइटल भी हम यहाँ पर Smart Slider ही देते हैं। उसके बाद नीचे हम आएंगे एंड यहाँ पर जो शॉर्ट कोड हमने कॉपी किया था उस शॉर्ट कोड को पेस्ट करना है। सो उसके लिए हम यहाँ से शॉर्ट कोड का एक ब्लॉक लेंगे एंड यहाँ पर हम अपना शॉर्ट कोड को पेस्ट कर देंगे। अब हम अपने पेज को यहाँ से पब्लिश कर देंगे। जैसे ही पेज हमारा पब्लिश हो जाएगी, अब इस पेज को हम ओपन कर लेते हैं सो that हमें यहाँ पर slider दिखे। तो slider हमारा यहाँ पर पेज में डिस्प्ले हो चुका है। अगर हम राइट एरो पे क्लिक करें तो नेक्स्ट इमेज आएगी, अगर हम प्रीवियस पे क्लिक करें तो यहाँ पर प्रीवियस इमेज आएगी। अब हम सारे सेटिंग्स को एक एक करके अप्लाई करेंगे एंड देखेंगे कि हमारे slider में क्या इफेक्ट आ रहा है। सो उसके लिए हम चले जाते हैं वापस अपने डैशबोर्ड में। अभी देखिए जो जनरल टैब है, जनरल टैब में हमें ज़्यादा कुछ ऑप्शन मिलता नहीं है। यहाँ पर हम अपने प्रोजेक्ट के नेम को एडिट कर सकते हैं या फिर यहाँ से हम अपने slider के अलाइनमेंट को भी चेंज कर सकते हैं। अब हम जाते हैं नेक्स्ट टैब में। जो नेक्स्ट टैब हमारा है वो है साइज। सो जैसे ही हम साइज में जाएंगे तो देखिए यहाँ पर हम अपने slider के साइज को डिफाइन कर सकते हैं। Slider का साइज 1200 इंटू सिक्स है एंड नीचे हमें कुछ ऑप्शंस मिलती है जैसे लिमिट स्लाइड विड्थ। अब लिमिट स्लाइड विड्थ का क्या मतलब है, जैसे देखिए इस ऑप्शन को हम इनेबल करेंगे, इनेबल करते ही देखिए यहाँ पर हमें तीन ऑप्शंस मिलेगी, एक है डेस्कटॉप, दूसरा टैबलेट एंड तीसरा है मोबाइल। अब यहाँ पर है मैक्सिमम डेस्कटॉप में आपका slider कितना विड्थ तक जाएगा, मैक्सिमम टैबलेट में कितना विड्थ जाएगा एंड मैक्सिमम मोबाइल में कितना विड्थ जाएगा। अब जैसे देखिए यहाँ पर अगर हम डेस्कटॉप को इनेबल करते हैं तो इनेबल करते ही देखिए यहाँ पर हमें मैक्सिमम विड्थ सेट करने का ऑप्शन आएगा। यहाँ पर बाय डिफॉल्ट 3000 पिक्सल है। अब मान के चलो कि कोई एक बंदा आपके वेबसाइट को एक ऐसा डेस्कटॉप में ओपन करता है जिसका मैक्सिमम विड्थ है 5000 पिक्सल, लेकिन आपका slider 3000 पिक्सल तक ही जाएगा, 5000 पिक्सल तक नहीं जाएगा। सेम उसी तरह से अगर हम यहाँ पर टैबलेट को एनेबल करें तो देखिए यहाँ पर बाय डिफॉल्ट 3000 पिक्सल ही है। आप यहाँ से अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर डिफाइन भी कर सकते हैं। तो टैबलेट में भी जो मैक्सिमम विड्थ आपका slider का जाएगा वो 3000 पिक्सल तक जाएगा। सेम उसी तरह से अगर हम मोबाइल में आए तो देखिए मोबाइल में यहाँ पर मैक्सिमम विड्थ 480 पिक्सल तक ही है, यानी आपका जो slider है वो मैक्सिमम मोबाइल में जब डिस्प्ले होगा किसी मोबाइल डिवाइस में तो वो 480 पिक्सल तक ही जाएगा, उससे ज्यादा नहीं जाएगा। नीचे अगर हम आते हैं तो यहाँ पर हमें मिलती है break point. So break points basically आपका रिस्पॉन्सिवनेस के लिए होता है कि डिफरेंट डिफरेंट स्क्रीन साइज में आपका जो slider है वो किस तरह से बिहेव करेगा। सो, यहाँ से आप अपने ब्रेक पॉइंट्स को भी डिफाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट हमें यहाँ पर ऑप्शन मिलती है लेआउट की। सो लेआउट में हमें दो ऑप्शन मिलती है, एक है बॉक्स, एक है फुल विड्थ। अभी जब हमने प्रोजेक्ट को स्टार्ट किया था उस टाइम पे हमने बॉक्स सेलेक्ट किया था। अब बॉक्स सेलेक्ट करने से क्या होगा, जैसे हमने अपने slider को इस पेज में डिस्प्ले कराया, अभी देखिए इस पेज में क्या है, लेफ्ट साइड में हमारा कंटेंट एरिया है एंड राइट साइड में यहाँ पर विजिट एरिया है। अभी हमने कंटेंट एरिया में slider को डिस्प्ले कराया तो हमारा slider इस कंटेंट एरिया में ही है, वो विजिट एरिया में नहीं गया। लेकिन जब हम अपने slider के लिए फुल विड्थ सिलेक्ट करते हैं एंड अपने slider को यहां से सेव करते हैं, उसके बाद अगर हम अपनी वेबसाइट में जाएं एंड यहां पर अगर इस पेज को रिफ्रेश करें तो देखिए जो हमारा slider है वो slider पूरा का पूरा विड्थ को ले लेगा, चाहे उसके सामने विजिट एरिया रहे या फिर कोई और एरिया रहे, वो पूरा का पूरा विड्थ को ले लेगा यहाँ पर। सो आपके प्रोजेक्ट के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर slider के टाइप को सिलेक्ट कर सकते हैं। अभी हम इसे कर देते हैं यहाँ से बॉक्स। सो यहाँ से हम एक बार slider को सेव कर लेते हैं एंड उसके बाद हम नेक्स्ट यहाँ पर ऑप्शन देखते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन हमारे सामने है कंट्रोल। जैसे हम कंट्रोल में जाएंगे तो यहाँ पर सबसे पहले है जनरल। जनरल में हमें यहाँ पर एक ऑप्शन मिल रही है कीबोर्ड। अब देखिए जैसे हम अपने slider में जाएंगे, अपने slider को यहाँ से हम इसे एक बार रिफ्रेश करते हैं पेज को। अभी अगर हम एरो में माउस से अगर क्लिक करें तो हमारा स्लाइड यहाँ पर चेंज होगा, लेकिन अगर हम माउस से क्लिक ना भी करें, हम अगर अपने कीबोर्ड के एरो की से अगर प्रेस करें तो एरो की में भी ये स्लाइड चेंज होगा। सो ये बेसिकली इस ऑप्शन की वजह से ही है, यहाँ पर हमने कीबोर्ड को इनेबल किया हुआ है। नेक्स्ट अगर नीचे आए तो यहाँ पर हमें एरो का ऑप्शन मिलता है। अभी देखिए आपके स्लाइड में दोनों साइड में आपको एरो दिख रही है, लेकिन अगर आप इस ऑप्शन को अगर यहाँ से डिसेबल कर देते हैं तो आपके स्लाइड में यहाँ पर एरो नहीं दिखेगी। अभी हमने यहाँ पर सेव नहीं किया, जैसे सेव करेंगे तो आपके स्लाइड में एरो नहीं दिखेगी, लेकिन हमें एरो चाहिए, सो इसे हम यहाँ से इनेबल करेंगे। अब जब हम इसे एनेबल करते हैं तो यहाँ पर हमें दो टाइप की एरो मिलती है। अभी देखिए बाय डिफॉल्ट ये सिलेक्टेड है, सो आपको आपके स्लाइड में ये दिख रहा है। अगर आप चाहते हैं एरो के डिजाइन को चेंज करना तो आप इसे भी यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे इसे आप सिलेक्ट करेंगे एंड इसे यहाँ से सेव करेंगे तो देखिए आपका slider में एरो जो है यहाँ पर चेंज हो जाएगी। हम अपने पेज को यहाँ रिफ्रेश करते हैं, रिफ्रेश करते ही देखिए यहाँ पर एरो का स्टाइल जो है वो चेंज हो गया है। उसके बाद यहाँ पर हमें ऑप्शन मिलती है एरो के डिजाइन को सिलेक्ट करने का। जैसे इस पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमें बहुत तरह के डिफरेंट तरह की एरो की डिजाइन मिल जाएगी। सो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं।
उसके अलावा अगर आप चाहते हैं एरो के कलर को सेट करना, सो यहाँ से आप एरो के कलर को भी डिफाइन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर हमें हवर का ऑप्शन मिलता है, यानी अगर आप एरो में हवर करेंगे तो उस टाइम पे एरो का कलर क्या होना चाहिए उसे आप यहाँ से डिफाइन कर सकते हैं। इसके नीचे अगर हम आएंगे तो यहाँ पर हमें एरो के स्टाइलिंग से रिलेटेड कुछ सेटिंग्स मिल जाता है। अगर हम previous arrow and next arrow की अगर पोजीशन को अगर चेंज करना चाहते हैं तो उसे हम यहाँ से कर सकते हैं। जैसे प्रीवियस एरो की जो पोजीशन है यहाँ पर है वो है यहाँ पर लेफ्ट मिडिल, आप इसकी पोजीशन को कहीं पर भी चेंज कर सकते हैं। सेम उसी तरह से राइट एरो की पोजीशन को भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलती है इमेज विड्थ। अब इमेज विड्थ होता है आपका एरो का जो विड्थ है इमेज का, उसे आप यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हैं। सो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे 26 पिक्सल 26 पिक्सल है, आप इसे अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम नीचे आए तो यहाँ पर हमें ऑप्शन मिलती है बुलेट्स का। सो अगर हम जैसे बुलेट्स को ऑन करेंगे तो बुलेट्स बेसिकली होता है आपके slider में यहाँ नीचे जो डॉट दिखती है वो होता है बुलेट्स। सो जैसे ही हम बुलेट ऑप्शन को यहाँ से ऑन करेंगे एंड यहाँ पर अपने slider को सेव करेंगे तो अब देखिए हमारा यहाँ पर slider में नीचे आपको बुलेट्स दिखेगी। सो ये है बुलेट्स। जैसे ही हमारा पेज यहाँ पर रिफ्रेश हुआ, नीचे देखिए आपको डॉट दिख रही है, सो ये डॉट है बुलेट्स। अब इस बुलेट्स को हम यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हैं। जैसे बुलेट का पोजीशन कहाँ पर होगा उसे आप यहाँ से डिफाइन कर सकते हैं। यहाँ से आप बुलेट के पोजीशन को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके नीचे अगर हम आए तो यहाँ पर हमें एक ऑप्शन मिलती है इमेज का। अगर हम इस ऑप्शन को अगर इनेबल करते हैं तो यहाँ पर हमें विड्थ और हाइट देने का ऑप्शन है। सो इसे बाय डिफॉल्ट हम छोड़ते हैं। अब देखिए इस ऑप्शन का क्या मतलब है। इस ऑप्शन का मतलब है जैसे ही हम बुलेट पे माउस का पॉइंटर हावर करेंगे तो हमें 60 पिक्सल इंटू 60 पिक्सल में एक छोटी सी इमेज दिखेगी। जैसे हम अपने पेज को यहाँ से रिफ्रेश करेंगे, अब देखिए जैसे ही कोई यूजर हमारे slider में आएगा एंड यहाँ पर किसी भी बुलेट पे वो जाके माउस का पॉइंटर को हवर करेगा। अब जिस भी बुलेट पॉइंट पे हम लेके जाएंगे उस बुलेट पॉइंट पे जो भी स्लाइड होगा हमारा, उस स्लाइड का इमेज हमें 60 पिक्सल इंटू 60 पिक्सल में दिखेगा। आप इस पिक्सल को यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं। आप यहाँ पर विड्थ और हाइट जितना डिफाइन करेंगे उतना ही बड़ा आपका यहाँ पर इमेज दिखेगा। सो ये जो ऑप्शन है, ये ऑप्शन भी एक बहुत ही यूजफुल ऑप्शन है। उसके बाद अगर हम नीचे आएंगे तो यहाँ पर हमें मिलेगी टेक्स्ट बार। अगर हम टेक्स्ट बार को ऑन करते हैं एंड यहाँ से इसे सेव करते हैं तो अब देखिए टेक्स्ट बार में क्या होगा कि आपके ये जो पर्टिकुलर स्लाइड है, इस स्लाइड का जो भी टाइटल होगा वो टाइटल आपको नीचे दिखेगी। जैसे हम इस पेज को रिफ्रेश करेंगे, अभी रिफ्रेश करते देखिए ये जो स्लाइड है, इस स्लाइड का जो भी टाइटल है वो टाइटल आपको यहाँ नीचे दिखेगी। जैसे इस, इसका टाइटल है इमेज 7। अगर हम नेक्स्ट में आए तो नेक्स्ट में देखिए ये जो टाइटल है इस स्लाइड का उसका है इमेज 4। सो इस तरह से जो भी आपने अपने इमेज का जो टाइटल दिया हुआ है वो टाइटल आपको यहाँ पर दिखेगी। अब दोस्तों यहाँ पर हमें दो तरह के ऑप्शंस मिल जाती है, जैसे फर्स्ट स्लाइड और एक है यहाँ पर फुल विड्थ को वो ले लेगा। सो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। नीचे अगर आए तो सेम उसी तरह से आप अपने टाइटल को कहां पर डिस्प्ले कराना चाहते हैं उसके पोजीशन को आप यहां से सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर नीचे आए तो यहाँ पर आपका टाइटल जो है उसका फॉन्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम नीचे आए तो यहाँ पर हमें मिलती है स्लाइड काउंट। अगर हम इसे ऑन करते हैं तो ऑन करने के बाद देखिए हमारा स्लाइड काउंट भी स्टार्ट हो जाएगा। जैसे अगर हम यहाँ से सेव करें एंड अगर हम अपने स्लाइड शो में जाके इसे अगर रिफ्रेश करें सो देखिए आपको यहाँ पर इमेज काउंट भी दिख रहा है। हमने इस slider में सात इमेजेस को ऐड किया है। सो ये है नंबर वन इमेज। अगर हम नेक्स्ट पे क्लिक करें तो देखिए ये है नंबर टू इमेज, ये है नंबर थ्री इमेज। सो इस तरह से आप इमेज काउंट को भी यहाँ से ऑन कर सकते हैं। ये भी एक काफी यूजफुल फीचर है। उसके बाद अगर हम नीचे आए तो यहाँ पर हमें ऑप्शन मिलती है थंबनेल का। जैसे हम थंबनेल के ऑप्शन को यहाँ से इनेबल करेंगे तो यहाँ पर कुछ ऑप्शन हमें और मिलेगी। जैसे यहाँ पर डेस्कटॉप में थंबनेल का विड्थ क्या होगा और हाइट क्या होगा उसे आप यहाँ से डिफाइन करेंगे। टैबलेट में थंबनेल का विड्थ क्या होगा, हाइट क्या होगा उसे आप यहाँ से डिफाइन करेंगे। और मोबाइल डिवाइस में थंबनेल का विड्थ और हाइट क्या होगा उसे आप यहाँ से डिफाइन करेंगे। अब थंबनेल का क्या मतलब है, देखिए जैसे हमने थंबनेल के ऑप्शन को यहाँ से इनेबल किया, अब हम इसे यहाँ से सेव करते हैं। सेव करने के बाद अब हम जाते हैं अपने वेबसाइट में, इस पेज को हम रिफ्रेश करते हैं। रिफ्रेश करने के बाद देखिए यहाँ पर आपको थंबनेल्स दिखेगी। सो ये आपका slider है, इस slider में देखिए नीचे आपको थंबनेल दिख रहा है। जो भी आपका स्लाइड शो है उस स्लाइड शो का थंबनेल आपको नीचे यहाँ पर दिख रहा है। सो यहाँ पर थंबनेल का साइज हमने यहाँ पर डिफाइन किया था कितना है, hundred pixel into sixty pixel. So hundred pixel into sixty pixel में आपको यहाँ पर थंबनेल्स दिख रही है। सो इस तरह से ये आप यहाँ पर थंबनेल को भी यूज कर सकते हैं, ये भी काफी एक यूजफुल फीचर है। नेक्स्ट यहाँ पर मिलती है थंबनेल का पोजीशन। सो यहाँ से आप थंबनेल के पोजीशन को डिफाइन कर सकते हैं, जहां भी आप थंबनेल को चाहते हैं डिस्प्ले कराना, सो आप अपने अकॉर्डिंग उस प्लेस में आप थंबनेल को डिस्प्ले करा सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अगर हम नीचे आए तो यहाँ पर हमें एक ऑप्शन मिलती है शेडो। जैसे इस ऑप्शन को हम इनेबल करेंगे तो यहाँ पर हमें देखिए कुछ शेडो इफेक्ट मिलती है। इस ड्रॉप डाउन में हमें कुछ डिफरेंट तरह की शेडो इफेक्ट मिलती है। सो आप जिस भी शेडो इफेक्ट को यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, जैसे सपोज इस शेडो इफेक्ट को हमने यहाँ से सेलेक्ट कर लिया, उसके बाद हम इसे यहाँ से सेव करेंगे। अभी सेव करने के बाद देखिए जैसे हम अपने पेज में जाके इसे रिफ्रेश करेंगे, सो रिफ्रेश करते ही देखिए हमारा slider के नीचे आपको एक शेडो इफेक्ट दिखेगी। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके slider के नीचे आपको यहाँ पर एक शेडो इफेक्ट दिख रही है और ये शेडो इफेक्ट काफी कूल है। आपका जो slider है वो slider लग रहा है कि एलईडी टीवी रखा हुआ है आपके वेबसाइट में। सो ये शेडो इफेक्ट जो है, ये शेडो इफेक्ट भी बहुत ही यूजफुल फीचर है। आप इसे यूज कर सकते हैं अपने slider में और अपने slider के लुक को जो है वो काफी एनहांस कर सकते हैं। नेक्स्ट जो हमें यहाँ पर ऑप्शन मिलती है वो है यहाँ पर एनिमेशन। अगर हम एनिमेशन में जाएं तो यहाँ पर देखिए हम एनिमेशन को सेट कर सकते हैं। यहाँ पर हमें एक ऑप्शन मिलती है मेन एनिमेशन, जहां से हम अपने slider के लिए एनिमेशन को सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ एनिमेशन हमें मिल जाती है। सो इस ड्रॉप डाउन से आप अपने slider के लिए एनिमेशन को सेलेक्ट करेंगे। अभी हम इसे सेलेक्ट कर लेते हैं फेड। उसके बाद नेक्स्ट जो टैब यहाँ पर मिलती है हमें वो है यहाँ पर ऑटो प्ले। जैसे हम ऑटो प्ले में आएंगे तो यहाँ पर हमारा slider ऑटोमेटिक प्ले होगा, उसके लिए इस ऑप्शन को हमें इनेबल करना होगा। जैसे इस ऑप्शन को हम इनेबल करेंगे, अब कितने टाइम के बाद स्लाइड ऑटोमेटिक चेंज होगा उसे आपको यहां पर डिफाइन करना है। सो बाय डिफॉल्ट यहां पर 8000 मिलीसेकंड है, सो इसे हम कर देते हैं 1000 मिलीसेकंड। उसके बाद हम इसे यहां पर सेव करेंगे। अब हम अपने वेबसाइट में जाते हैं एंड इस पेज को रिफ्रेश करते हैं। रिफ्रेश करने के बाद देखिए यहाँ पर जो एनिमेशन हमने सेलेक्ट किया था उस एनिमेशन से यहाँ पर हमारा स्लाइड ऑटोमेटिक चेंज होगा।
सो, आप देख पा रहे हैं यहाँ पर हमारा स्लाइड यहाँ पर ऑटोमेटिक चेंज हो रहा है जो भी एनिमेशन हमने यहाँ पर सेलेक्ट किया था। सो, ये भी एक बहुत ही यूजफुल फीचर है, हम अपने स्लाइड शो में इसे ऐड कर सकते हैं एंड ऑटोमेटिक इमेजेस यहाँ पर चेंज होगी जिस भी एनिमेशन को आप सेलेक्ट करेंगे उसके अकॉर्डिंग। अगर दोस्तों आप इस slider को पूरा फुल विड्थ में अगर डिस्प्ले कराना चाहते हैं तो आप यहाँ पर एक काम कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ से चले जाते हैं डैशबोर्ड में एंड डैशबोर्ड में जाने के बाद हम इस पेज को ओपन करेंगे। जो Smart Slider पेज हमने क्रिएट किया था उस पेज को ओपन करेंगे। सो उसके लिए हम जाएंगे यहाँ पर ऑल पेजेस में एंड Smart Slider पेज जो है उसे हम एडिट करेंगे। पेज एडिट करने के बाद देखिए यहाँ पर जो पेज प्रॉपर्टीज है इसमें हम नीचे आएंगे एंड यहाँ से जो हमारा कंटेंट कंटेनर है इसे फुल विड्थ कर देंगे एंड यहाँ पर साइड बार लेआउट जो है इसे हम कर देंगे नो साइड बार। उसके बाद फिर हम इसे यहाँ से अपडेट करेंगे। जैसे ही पेज अपडेट हो जाएगा अब हम अपने वेबसाइट में जाते हैं एंड यहाँ पर Smart Slider जो पेज है इसे ओपन करते हैं। सो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो slider है वो पूरा फुल विड्थ में आपको दिख रहा है एंड यहाँ पर जो भी एनिमेशन हमने अप्लाई किया था वो सारा एनिमेशन यहाँ पर एज it is work कर रहा है। सो इस तरह का slider आप अपने होम पेज में लगा सकते हैं जिससे आपके वेबसाइट की लुक जो है काफी ज्यादा एनहांस हो जाएगी। सो इस तरह से दोस्तों हम Smart Slider 3 plugin का यूज करके अपने WordPress website में एक बहुत ही ब्यूटीफुल एंड अट्रैक्टिव slider को ऐड कर सकते हैं। सो I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही। तो बस दोस्तों फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा वीडियो के नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बताएं। अगर वीडियो को पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें। चैनल को दोस्तों अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक बाय बाय एंड टेक केयर।